हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनी एग्जाम में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम REVOLT 1857 का पार्ट टू करेंगे, जो कि आपके चंडीगढ़ कोर्ट CLERK की जो पंजाब एंड हरियाणा जो कोर्ट है उसकी जो CLERK की जो वैकेंसीज हैं और CHANDIGARH HOUSING BOARD की जो वैकेंसीज हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें जीके पूछी जाती है। तो ये जीके का ही पार्ट है जिसमें हम REVOLT 1857 कर रहे हैं। पार्ट वन हमने कर लिया था, उसकी क्या रीज़न थे। आज हम पार्ट टू करेंगे, क्या सोशल रीज़न थे इसके, आ, क्या पॉलिटिकल रीज़न थे कि ये अठारह सौ सत्तावन का REVOLT हुआ था। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को इसी तरह की और पार्ट्स के लिए। तो पूरी प्रिपरेशन करवाई जाएगी आपकी मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके, आपके HOUSING BOARD जो एग्ज़ाम है चंडीगढ़ का उसके लिए, और punjabharyanahighcourt के जो CLERK की जो VACANCIES है जिसमें जीके आती है तो उसके लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ही। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं पार्ट टू में जो हमारा अठारह सौ सत्तावन का REVOLT हुआ था तो वो क्यों हुआ था। लास्ट हमने कोई एक पार्ट कर लिया था जिसमें हमने जाना था कि आ, किसने उसकी स्ट्रेटजी बनाई थी, कौन उस वक्त आ, आपका गवर्नर जनरल था, कौन आ, मुगल एम्पायर था उस वक्त, बहादुर शाह जफर था, और कौन सेनापति था, वो सब कुछ हमने यहाँ पर पढ़ लिया था। आज हम जानेंगे इसके पॉलिटिकल रीज़न के बारे में कि पॉलिटिकल रीज़न क्या था। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसका जो REVOLT हुआ उसका पॉलिटिकल रीज़न क्या था, यानी कि राजनीतिक कारण क्या था, क्यों ये अठारह सौ सत्तावन का REVOLT हुआ था। तो पॉलिटिकल रीज़न में अगर हमको पता है कि जो लॉर्ड डलहौजी था, लॉर्ड डलहौजी, आपको पता है इसका जो टाइम पीरियड था वो कब से कब तक था, अठारह सौ अड़तालीस से लेके अठारह सौ छप्पन तक ये भारत का गवर्नर जनरल रहा था। कौन? लॉर्ड डलहौजी, अठारह सौ अड़तालीस से लेके अठारह सौ छप्पन में। और जैसे ही REVOLT स्टार्ट होता है तो लॉर्ड कैनिंग वहाँ पर, इसके बाद लॉर्ड कैनिंग बनता है, और जैसे ही REVOLT स्टार्ट होता है उसके बाद कौन, लॉर्ड कैनिंग को हटा दिया जाता है। और लास्ट वीडियो में हमने करा था कि वहाँ पर कौन बन जाता है, कैंपबेल वहाँ पर आपका आर्मी चीफ बन जाता है। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे ये हुआ था। तो लॉर्ड डलहौजी जो थे वो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन तक थे। और आपको पता है कि जैसे ही ये लॉर्ड डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल बनता है तो अठारह सौ अड़तालीस में ही एक वॉर होता है जिस जो था second Anglo second Anglo Sikh war, second Anglo Sikh war जो कि अठारह सौ अड़तालीस में लड़ा गया था। और उस वक्त जो पंजाब के राजा थे, सेकंड एंग्लो सिख वार जो लड़ा गया था वो कौन थे? महाराजा दलीप सिंह थे। जो पंजाब के जो राजा थे वो कौन थे? महाराजा महाराजा दलीप सिंह।
पंजाब के राजा थे महाराजा दलीप सिंह, ठीक है ना। तो इनके बीच में ये वॉर लड़ा गया था, सेकंड एंग्लो सिख वॉर जब ये लड़ा गया तो जो लॉर्ड डलहौजी था उसने पंजाब के राजा महाराजा दलीप सिंह को पेंशनर बना के, ठीक है ना, ये हार गए थे। सेकंड एंग्लो सिख वॉर जो थे ये पंजाब हार गया था, ठीक है ना। इसमें जो सिख थे वो हार गए थे, लॉर्ड डलहौजी ये जीत गया था। तो ये सेकंड एंग्लो सिख वॉर था जिसमें उसके बाद क्या करा लॉर्ड डलहौजी ने पंजाब के राजा महाराजा दलीप सिंह को पेंशनर बना के कहाँ भेज दिया, लंदन भेज दिया था। मतलब कि ये हार गए थे, फिर इनको अपना पेंशनर बना के इनको कहाँ भेज दिया गया, लंदन भेज दिया गया था। और लंदन में जाके कब, नाइनटीन एटीन फोर्टी नाइन में, 1849 में जब ये महाराजा दलीप सिंह लंदन गए थे तो इन्होंने कोहिनूर हीरा, ठीक है ना, जिसके बारे में सब जानते हैं, कोहिनूर हीरा, कोहिनूर डायमंड जो था वो आ, किसको, क्वीन विक्टोरिया को दे दिया था। तो क्वीन विक्टोरिया को, ठीक है ना, 1948 में क्या होता है, 1948 में सेकंड एंग्लो सिख वार होता है। जैसे ही लॉर्ड डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल बनता है तो नाइनटीन फोर्टी एट, माफ़ कीजिएगा, अट्ठारह सौ अड़तालीस में सेकंड एंग्लो सिख वार होता है। उस वक्त पंजाब के जो राजा थे वो थे महाराजा दलीप सिंह, और इनको पेंशनर बना के लंदन भेज दिया जाता है। और 1849 में इन्होंने जब ये लंदन जाते हैं तो वहाँ जाके कोहिनूर हीरा जो था उन्होंने क्वीन विक्टोरिया को सौंप दिया था। और फिर जो लॉर्ड डलहौजी होता है, भारत का जो गवर्नर जनरल होता है, ये एक और नीति लेके आता है जिसके नाम बारे में आपने सुना होगा, doctrine of lapse. Doctrine of lapse की ये नीति लेके आता है, यानी कि हड़प की नीति जिसे आप बोलते हैं, ठीक है ना। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेता है, हड़प की नीति ये लेके आता है, जिसमें आपके जो काफ़ी सारे राज्य जो थे वो ब्रिटिश राज्य में जो हैं वो मिला लिए जाते हैं। तो वो कौन-कौन से राज्य थे, तो जिस सीक्वेंस में आपको वो सारे राज्य याद रखने हैं वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक बार, S S B S S B, और इसके साथ ही यहाँ पर आएगा जे एस एस बी, ठीक है ना। फिर आएगा U I U J N A K. आपको ये सीक्वेंस ध्यान रखना है, S S B U N S S B U J N A K, S S B U J N A K. तो एस से सबसे पहला राज्य जो मिलाया गया था वो था सतारा। सबसे पहला राज्य जो ब्रिटिश में मिलाया गया था हड़प की नीति के अनुसार वो था सतारा। इस वाले एस से बनेगा संभलपुर, और इस वाले जे से जो बनेगा वो बनेगा जैतपुर, माफ कीजिएगा। तो एस वाले से बनेगा सतारा, एस से बनेगा संबलपुर, इस वाले जे से बनेगा क्या, जैतपुर, बी से बनेगा भगत बघत, यू से बनेगा क्या, उदयपुर, उदयपुर, जे से बनेगा झांसी, एन से बनेगा क्या? नागपुर, ए से बनेगा अवध, ए से बनेगा अवध, और के से जो बनेगा वो बनेगा आपका करौली। तो ये सीक्वेंस आपको याद रखना है, S S B U J N A K. तो सबसे पहला राज्य जो इसकी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति के अनुसार जो मिलाया गया था वो था कौन सा? सतारा। दूसरे से संबलपुर, जे से जैतपुर, बी से भगत, यू से उदयपुर, जे से झांसी, एन से नागपुर, ए से अवध। आप ध्यान रखेंगे कि जो अवध था उस वक्त जो अवध के नवाब थे 1856 में जब इसको मिलाया गया था तो अवध के नवाब जो थे वो थे, इनके जो नवाब का नाम था अवध के, वो थे वाजिद अली खां। वाजिद अली खान वहाँ के कौन थे? नवाब थे अवध के, क्योंकि सबसे ज़्यादा विद्रोह की जो आग थी वो अवध में ही थी, अवध में ही भड़की थी, ठीक है ना। क्योंकि ये हड़प का ये क्योंकि ऐसा वहाँ पर सबको बीच में फैला दिया गया था कि जो अवध की जनता है वो अवध के राजा से खुश नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं था। वहाँ के लोग बहुत प्रसन्न थे अवध के राजा से, वाजिद अली खां से। लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति के अनुसार वहाँ के लोगों को भड़काया गया कि यहाँ के लोग यहाँ पर पसंद नहीं है, यहाँ के राजा यानी कि वाजिद अली खां से परेशान हैं, तो इसलिए इस राज्य को जो है वो ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया जाना चाहना ज़रूरी है, लेकिन ऐसा नहीं था। इसलिए वहाँ के लोग जो थे इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे ज़्यादा विरोध विद्रोह जो हुआ था वो हुआ था अवध में। और आप जानते हैं कि वाजिद अली खां की जो वाइफ थी, वाजिद अली खां की वाइफ जिसका नाम था क्या? बेगम हज़रत महल। बेगम हज़रत बेगम हज़रत महल जो कि वाजिद अली खां की वाइफ थी, इनका आप जानते हैं कि इन्होंने विद्रोह शुरू किया था कहाँ से? लखनऊ से, क्योंकि उस वक्त अवध की जो राजधानी थी वो कौन सी थी? लखनऊ थी। तो लखनऊ से इन्होंने विद्रोह शुरू किया था किसने? बेगम हज़रत महल ने। तो पॉलिटिकल रीज़न क्या थे? जब लॉर्ड जैसे ही लॉर्ड डलहौजी आता है उस सेकंड एंग्लो सिख वार होता है 1848 में, जिसमें सिख हार जाते हैं और पंजाब के राजा जो कि थे महाराजा दलीप सिंह, इनको पेंशनर बना के लंदन भेज दिया जाता है। और जब ये लंदन जाते हैं 1849 में तो क्वीन विक्टोरिया को इन्होंने वहाँ पर कोहिनूर हीरा भेंट किया था। तो उसके बाद डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति आती है, कब? 1856 में आती है ये। 1856 में जब डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति आती है उस वक्त कई राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। उसमें सबसे पहला जो राज्य था वो था सतारा, दूसरा राज्य था संबलपुर, जैतपुर, उसके बाद आता है हमारे पास बी से भगत, यू से उदयपुर, जे से झांसी, एन से नागपुर, ए से अवध। उस वक्त अवध के राजा थे कौन? वाजिद अली खां। और वाजिद अली खां की जो वाइफ थी बेगम हज़रत महल, उन्होंने लखनऊ से इस विद्रोह को शुरू किया था और सबसे ज़्यादा विद्रोह की जो आग थी वो अवध में ही फैली थी। इसके बाद आते हैं हमारे पास कुछ सोशल रीज़न भी थे, वो भी हम देख लेते हैं कि सोशल रीज़न क्या थे। सोशल रीज़न जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसके सोशल रीज़न क्या थे। तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति के होने के सोशल रीज़न ये थे कि अठारह सौ छप्पन में अठारह सौ छप्पन में एक एक्ट आता है, एक बिल पारित किया जाता है, कौन? Widow remarriage act. Widow remarriage बिल पास होता है, विडो रीमैरिज बिल यानी कि विधवा पुनर्विवाह विधेयक। ये कौन लेके आता है? 1856 में लॉर्ड कैनिंग इसको लेके आते हैं। कौन? Lord Canning. Lord Canning, क्योंकि ऐसा मानना था कि जो भारत के लोग थे वो यहाँ तक तो सहन कर सकते थे कि वो हमारे पॉलिटिकल रीज़न यानी कि राजनीति में दखल कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं सहन किया जा सकता कि वो हमारे सोशल यानी कि जो हमारे धर्म है या फिर जो हमारी नीति, हमारी जो प्रथाएं हैं उनमें कोई दखल दे। तो ये विडो रीमैरिज जो बिल है ये 1856 में कौन लेके आता है? लॉर्ड कैनिंग। तो लॉर्ड कैनिंग जब ये रिडो विडो रीमैरिज बिल एक्ट आता है 1856 में, और 1856 में ही ये लॉर्ड कैनिंग क्या होता है, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे ये एक्ट बन जाता है, यानी कि कानून पारित हो जाता है। तो ये क्या बन गया, विडो रीमैरिज जो बिल था वो विडो रीमैरिज क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है, बिल बन जाता है, एक कानून बन जाता है। और सबसे पहले जो ये स्टार्ट हुआ था वो 1856 में ही हुआ था। कहाँ से स्टार्ट किया गया था? इन कलकत्ता से। सबसे पहले इसकी जो शुरुआत हुई थी कानून की वो कलकत्ता से स्टार्ट हुई थी 1856 में। और ये लेके कौन आया था विडो रीमैरिज बिल? ये लेके आए थे कौन? बाय डलहौजी। डलहौजी के टाइम पे ये आया था, डलहौजी इस बिल को लेके आया था। लेकिन ये कानून कब बना था? ये कानून बना था विडो रीमैरिज जो एक्ट, एक्ट बना था ये किसके टाइम पीरियड में? लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में। और इसको सारे पूरे देश की जनता ने इसको क्या किया था, इस बिल का विद्रोह किया था। लेकिन सिर्फ एक पर्सन थे जिन्होंने इस बिल को आ, स्वीकार किया था, जिन्होंने इस बिल के पक्ष में थे वो, यानी कि इसको जो सपोर्ट किया था, सपोर्टेड बाय, इस बिल को जो सपोर्ट करने वाले थे उनका नाम है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। आप जानते हैं कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो थे वो इस बिल के पक्ष में थे। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो थे वो इस बिल के पक्ष में थे। ये बिल जो लेके आए थे वो लॉर्ड डलहौजी लेके आए थे 1856 में, और 1856 में ही ये लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में इसको एक्ट बना दिया गया, ये बिल बना। और इस बिल की जो शुरुआत थी वो कलकत्ता से हुई थी और इस पूरे देश की जनता इस बिल के विद्रोह में थी, लेकिन विरोध में थी। लेकिन सिर्फ एक पर्सन यानी कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर इस बिल के पक्ष में थे। और ये लेके कौन आया था? लॉर्ड डलहौजी लेके आए थे। इसके बाद थोड़ा सा हमारे पास जो रिलीजियन रिलीजियस रिलीजियस जो रीज़न थे वो कौन से थे? रिलीजियस रीज़न 1813 में आप जानते हैं कि 1813 का जो चार्टर एक्ट था, चार्टर एक्ट 1813 का जो चार्टर एक्ट था उसके अकॉर्डिंग 1813 में ही क्रिश्चियन मिशनरीज जो थे वो भारत आए थे। क्रिश्चियन मिशनरीज वो भारत आए थे, भारत में उनका आगमन हुआ था, ठीक है ना, इनका आगमन हुआ था भारत में, आगमन क्रिश्चियन मिशनरीज का। इसका मतलब ये है कि ये क्रिश्चियन क्रिश्चियन मिशनरीज का कहने का मतलब यह है कि अठारह सौ में, तेरह में भारत के लोगों को बोला गया कि या तो आप क्रिश्चियन यानी कि ईसाई धर्म को अपनाइए, क्योंकि अगर आप ईसाई धर्म को अपनाएंगे तो आपको गवर्नमेंट जॉब्स दी जाएंगी, आपके और भी आपका ख्याल रखा जाएगा, ठीक है ना। और लेकिन अगर आप इसे नहीं अपनाते तो आपका इस ये सारा जो है वो विद्रोह होगा, ठीक है ना। तो 1813 में क्रिश्चियन मिशनरीज आया था, ये भी एक कारण था, रिलीजियस रिलीजियस रीज़न था। सोशल रीज़न आपको पता लग गया। सोशल रीज़न क्या, विडो रीमैरिज बिल की वजह से ये सब कुछ हुआ था। और पॉलिटिकल रीज़न भी आपको पता लग गया कि एंग्लो सिख वार हुआ था, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति जो थी उसके अकॉर्डिंग ये अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था ये बढ़ गया था। तो ये थे हमारे पास कुछ विद्रोह, कुछ रीजन्स। एक रीज़न और है जो कि रीसेंट रीज़न है, जिसे जिसे आप सब जानते हैं, वो एनफील्ड राइफल के बारे में, जिसकी जिसके खोल जो था वो गाय और सुअर की चर्बी से जो था वो बना हुआ था, उसको मुंह से छीलना पड़ता था। गाय की चर्बी हिंदुओं के लिए बहुत, क्योंकि गाय हैं हिंदुओं में बहुत मान्यता है, तो उसकी चर्बी को काटना उनको पसंद नहीं था, ऐसे पसंद नहीं आया। और सुअर जो था, सुअर की चर्बी वो मुसलमानों के लिए बहुत वो थी। तो वो रीज़न हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। अभी के लिए आपका ये पॉलिटिकल रीज़न और सोशल रीज़न है, यहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है ना। मैंने पूरा आपको ये थोड़ा सा स्टोरी बताई है। तो अभी के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। और इसी तरह के और पार्ट्स आएंगे, कुछ टेस्ट भी हम करेंगे, कुछ क्वेश्चंस करेंगे, कुछ आपके जो गेम्स हुए हैं उसके बारे में जानेंगे। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। REVOLT 1857 का पार्ट थ्री होगा वो, और नेक्स्ट पार्ट में वो पार्ट खत्म हो जाएगा REVOLT। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को एनी EXAM इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। Thank you, thank you very much.